नमस्कार मेरे प्यारे साथ्यों मैं आत्माराओं आप सब का RPC ग्राम में टोप पर समान ये ग्यानी उट्षिन में स्वागत करता हूँ दोस्तो अभिनान करता हूँ दोस्टों यह इविनिंग किलास है तो आप समझ सकते हैं कि यह किस लीयगी BSTC के लिए तो राज़स्तान के Top 30 कोशन लेक रहाएं दोस्टों BSTC के लिए तो अब की बार BSTC पार लेकि पार अब की बार BSTC पार इन कोसनों के पीडिय भी दोस्तों डिस्टरसन में लिंक मिलेगा वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो तो शुरू करते हैं आज का पहला कोसन राउली परवत राउली परवत राजस्तान राज्य के कितने परतिस्त भूबाग पर इस्तित हैं बताईए दोस्तों सोच कर आंसर दीजिए क्या आंसर होगा कमेंट करके आंसर दीजिए दोस्तों आंसर है दोस्तों नो पर तिसत भूबाग पर राजस्तान में फिलावा है राउली परवत दोस्तों नेक्स्ट कोसन देखती है राजस्तान में खारे पानी की सरवादिक जिले किस जिले में दोस्तों राजस्तान में सरवादिक खारे पानी की सरवादिक जिले किस जिले में बताए जोदपुर में या नागोर जिले में या जेपुर जिले में या बाड मेर जिले में नेक्स्ट कोशन, राजस्तान में चंबल नदी का प्रवेस सरुपर्थम किस जिले में होता है, दोस्तो, समान्य कोशन है बताई दोस्तो, राजस्तान में चंबल नदी का प्रवेस सरुपर्थम किस जिले में होता है, कोटा में, बांसवडा में, चितोडगड में, जालावड में किस जिले में प्रिवेस होता है दोस्तो राजस्तान में चंबल नदी का आंसर है दोस्तो चितोडगड जिले में किस जिले में चितोडगड जिले में प्रिवेस करती है सरोपर चंबल नदी नेक्स्ट कोशन निमन में से करकरेका को दो बार पार करने वाली नदी है दोस्त कमेंट करके दीजी आंसर, आंसर है दोस्तो, माई नदी, क्या आंसर है, माई नदी, नेक्स्ट कोसन देखते हैं दोस्तो, किस नदी के प्रवाद छितर को राजस्तान में चपन का मेदान का जाता हैं दोस्तो, बहुत ये च्छा कोसन है दोस्तो, किस नदी के प्रवाद छितर सोमनदी के परवाचातर को या माई नधी की परवाचातर को या बनास नधी परवाचातर को या चंबलनदी के चुए तो दोस्तों आंस्वर है दोस्तों माई नदी माई नदी की प्रवाचतर क्या का जाता है दोस्तों चपन का मेदान नेक्स्ट कोसन देखते हैं निम्मन में से रावली प्रवत माला में इस्तित राधस्तान की जिलों की संक्य है दोस्तों राधस्तान में रावली प्रवत माला है कितने जिलों में विश्था रहा है तो आणसर क्या होगा दोस्तोह 12 जिलों में 65 जिलों में 64 जिलों में 16 जिलों में 12 गंगा नदी 12 पृस्तोह बान या चमबल क्या आनसोरोंग को दोस्तों आपकी best price के लिए बहुत ही important कोसन है दोस्तों आनसोर दोस्तों 20 माई नदी ये दोनों नदियां राष्तां की क्या है बारा मस्न नदियां दोस्तों Next question निमन में से कौन सी नदी अरब सागर में गिरती है बताइए दोस्तों निमन में से कौनच नदी है जो अरब सागर में जाकर गिरती है बामनी नदी पस्चिम बनास नदी या बान गंगा नदी या बनास नदी बान गंगा को ही अरजन के गंगा का आज़ता है दोस्तों आनसर क्या होगा आनसर दोस्तो पस्टिम बनास नदी एजो राज़ नदी एजो को अरब सागर में जाकर गिरती है नेक्स्ट कोशन बारत में खारे पानी के दूसरी सबसे बड़ी जील संबर जील है किस जिल्य में होती थे हैं? दोस्तो बताईए, बारत कि crazy paan et की सबसे बड़ी जील्य है, DOOSTो सबसे बड़ी जील्य है, DOOSTो चिल का ये बारत की दूसरी है, किस जिल्य में है, DOOSTो अजमेर में, जेपटपूर में, नागवर में, बाड़ मेर में आन्स्वरे दोस्तो जेपपुर जिले में है सांबरदीन जेपपुर जिले में है दोस्तो नेक्स्ट कोशन निम्मन में से राजस्तान में चूलिया जल पर पात किस नदी पर बनावा है दोस्तो बताईए चूलिया जल पर पात राजस्तान के किस नदी पर बनावा है दोस्तो लूनी नदी बनास नदी चंबल नदी या गगर नदी आंस्वर क्या होगा दोस्तो चूलिया जलब परपात किस नदी पर बनावा है आंस्वर है दोस्तो चंबल नदी चैसे चूलिया जलब परपात चैसे चंबल नदी पहुत एच्छा कोशन था दोस्तो नेक्स्ट में शिरोई में क्या आंसरोगा दोस्तों नाक की पाड़ियां किस जिले में इस्तित हैं आंसरोगा दोस्तों अजमेर जिले में क्या आंसरोगा अजमेर जिले में नाक की पाड़ियों का विस्तित हैं दोस्तों नाक की पाड़ियां अजमेर में हैं तो हर्स की पाड़ियों का विस्तार या इस्तित किस जिल्य में जलोर जिल्य में उद्यपुर जिल्यों में शिरोई जिल्य में या सिक्कर जिल्य में आंसर दीजे दोस्तों क्या आंसर होगा आंसर दोस्तों सिक्कर जिल्य में किस जिल्य में विस्तार है अर्श की पड़ियों का सिक्कर जिल्य में दोस् कौन सा भाग है जो भोतिक प्रदेश जल्विवाजन का कारिय करता है दोस्तों बताए क्या आंसरोगा दोस्तों बहुत इच्छा कोशन है दोस्तों आंसर है दोस्तों मद्यवर्ति राउली प्रदेश जो राजस्तान में जल्विवाजन का कारिय करता है दोस्तों नक्ष्ट क 14 पीट 5,240 पीट या इन में से कोई नहीं बताए दोस्तो गुरु सिक्र की कितनी उंचाई है आन्सरोगा दोस्तो इन में से कोई नहीं गुरु सिक्र की उंचाई है दोस्तो 1722 मिट्र है नेक्स्ट कोस्न देखते हैं अरावली प्रदेश को कितने उंप वागों में विवाजित किया गया है दोस्तो क्या अंसरोगा साथ विवागों में या पांच उंप विवागों में या तीन उंप विवागों में या च्यार विवागों में क्या अंसरोगा दोस्तो अंसरोगा बांटा गया दोस्तो अरावली प्रवत माला का विस्तार सबसे कम राज़तां की किस जिल्य में बोथ इंपोर्टेंट कोशन है दोस्तो पिच्छे सेकंड ग्रेड में बेश्टीशे में पुछा गया है निमन में से अरावली परवजमाला का विस्तार सबसे कम राष्टां की किस जिल्य में दोस्तो उद्ध्यपुर जिल्य में अजमेर में डूंगरपुर में या रास्मन्द में आन्स्वर्य दोस्तो अजमेर जिल में रावली प्रवत्माला की समुदर तल से ओस्तनिव चाय दोस्तो नो सोत्तीस मिट्र यह जार मिट्र सोलास मिट्र यह पांसो पचास मिट्र क्या आन्स्वरोग दोस्तो आनस्वर है दोस्तो 930 मिट्र कितना आनस्वर होगा 930 मिट्र दोस्तो नेक्स्ट कोसन देखते हैं गंग नहर से सरवधिक सिंचाई रास्तान के किस जिल्य में होते हैं दोस्तो गंग नहर से सरवधिक सिंचाई रास्तान के किस जिल्य में होते हैं बताएए दोस्तो क्या आंसरोगा अडमानगर जिले में, गंगानगर जिले में, चूरू जिले में या सीक्कर जिले में दोस्तो क्या आंसरोगा आण सरे दोस्तों शिरी गंगानगर जिले में सरवादिग शिंचाई होते हैं दोस्तों इस वSON पुचा जाएगा तो दोस्तों अन्मानगड और गंगानगर अप्शन ज़रू मिलीगा अपर नेक्स्ट कोसन राजस्तान में सबसे अधीक सिंचाई किन जिलों में होती हैं दोस्तों राजस्तान में सरवादीक सिंचाई किन जिलों में होती हैं डुंगुरपूर रभासुडा में, सिरी गंगानगर और मानगड में अलवर और बरतपूर में पाली और जालो और जिले में किन जिलों में सरवादिक सिंचाई होती है दोस्तों राज्तान में आनस्वरे दोस्तों सिरी गंगानगर और मानगर जिले में सिरी गंगानगर और मानगर जिले में दोस्तों नेक्स्ट कोसन देखती है राजस्तान में नेरों द्वारा सिंचाई कितने परतिसत होती है दोस्तों राजस्तान में नेरों द्वारा सिंचाई कितने परतिसत होती है 1.47 परतिसत, 60.36 परतिसत, 25 परतिसत या 30.09 परतिसत क्या आंसुर होगा दोस्तों आन्सुर है दोस्तों कत्तिस पॉइंट सुन्ये नो परतिसत सिंचाई नेरों से उत्तिय राजतान में नेक्स्ट कोस्टन मद्य रावली छेत्र की सर्वादिक उन्चाई परिष्टित कौन्च चोट्टी है दोस्तों मद्य अरावली चेतर की सरवादिक उन्चाई पर इस्तित चोटी कौन चे दोस्तों तो आंसर क्या होगा बताइए जेगड तारागड या रगुनात गड या इन में से कोई नहीं अरावली सबसे उन्च चोटी है दोस्तों गुरू सिक्कर लेकिन मद्य अरावली के हैं दोस्तों तारागड जो अजमेर जिले में इस्तित हैं दोस्तों नेक्स्ट कोशन करनल जम्स टोड ने राजस्तान में अरावली की किस चोटी को संतों का सिक्कर का दोस्तों संतों का सिकर किस चोटी को का है दोस्तों गूरु सिकर है सेर को अंचलगड को या जरंगा को किस चोटी को संतों का सिकर का है करनल जंश टोडने तो आंसर होगा दोस्तों गूरु सिकर को गूरु सिकर क्या का है संतों का सिकर नेक्स्ट कोसन देखते हैं दोस्तो निम्मन में से राजस्तान की दूसरी सबसे उन्ची चोटी कौन सी है दोस्तो राजस्तान की सबसे उन्ची चोटी है दोस्तो गूरु सिकर जिसे संतों का सिकर का है करनल जेम्स टोड ने कि हैं दूसरी इस तर्ट से इंच्डल dei जर्ट चोती कौन सी यर चाह fins तो कौन से अञसर किया होगा दोस्तो आंसर क्या है दोस्तो सेड आंसर क्या है सेर जो सिरोई जिल्ले में लिज्डिड हैsmal sortir निम्मन में से राजस्थान जिल्य में कोन सी प्रवत चोटी इस्थित्त हैं? बताएं सेर जरंगा अंचलगड इन में से कोई नहीं दोस्तों क्या आन्सरों का दोस्तों आन्सरों का दोस्तों जर्गा चोटी जर्गा दोस्तों उद्यापुर रासमत जिले की सुंक्स है दोस्तों नेक्स्ट कोस्टन देखते हैं राजस्तान में राउली पर उतमाला की कितने परतिस्त लंबा है दोस्तों रावली परतमाला की राजस्तान में कितने परतिस लंबाई है दोस्तों 80 परतिसद, 55 परतिसद, 66 परतिसद या 43 परतिसद क्या आंसर होगा दोस्तों सोच समझ कर आंसर दीजे दोस्तों आंसर है दोस्तों 80 परतिसद राजस्तान में रावली परतमाला कितने लंबा है दोस्तो असे परतिसत next question माई प्रियोजना से राजस्तान राज जीम के कितने जिलों को सिंचाई सुविदा उपलब्ध है दोस्तो माई प्रियोजनासे राजस्तान के कितने जिलों को सिंचाई उपलवद है दोस्तो तो आंसर क्या होगा पांच जिलों को, च्यार जिलों को, दो जिलों को, आर जिलों को क्या आंसर होगा आंसर है दोस्तो, दो जिलों को मासवड व डूंगर फूर्ची लेको सिंचाई उत्तिया दोस्तो माई प्रियूज नासी नेक्स्ट कोसन निमन में से राजस्तान की इंद्र गंधी नहर के प्रियूज प्रियूज नासी नेक्स्ट कोसन निमन में से इंद्र गंधी नहर का उद्गम स्तल राजस्तान में कहां से वाएं दोस्तो इंद्र गंधी नहर का उद्गम स्तल कहां से वाएं पोगवांद से उसे नेवाला से रिक्य बिराज से निमन में से कोई नहीं बताएं दोस्तो राजस्तान में इंद् प्रवेस कहां से करती हैं किस स्थान से करती हैं तो आंसर होगा दोस्तों उसेनी वाला से उसेनी वाला से रास्तान में इंद्रा गांदी नहरे प्रवेस करती है दोस्तों उद्गम स्तल्तो एरिक बिराज है दोस्तो नेक्स्ट कोशन बारत की सबसे बड़ी नदी प्रियोजना नदी गटी प्रियोजना कौन सी है दोस्तो बताए बारत की सबसे बड़ी नदी गटी प्रियोजना कौन सी है दोस्तों कोशन केसे लगे अच्छा लगे तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और सेर जरूर करें दन्यवा दोस्तों